Welcome to exam time दोस्तों, आज हम यहाँ पर देखेंगे mppsc 2018 के topper mister harshal choudhary sir की कॉपी। और आपको ये बता दें कि इनका जो माध्यम था ये था अंग्रेजी माध्यम। आप चाहे हिंदी मीडियम से हो चाहे इंग्लिश मीडियम से हो, आपको जो प्रश्न पत्र 5 जो कि सामान्य हिंदी व्याकरण से संबंधित है ये आपको हिंदी में ही लिखना होता है। अब इन्होंने ये जो महात्मा गांधी इंस्टीट्यूट के पास में इन्होंने टेस्ट से ज्वाइन की थी, अब उसमें इनकी जो मार्किंग है या फिर इन्होंने स्कोर किया है 134। अब इनकी रियल मार्कशीट आप देखोगे तो उसमें इन्होंने 129 मार्क्स यहाँ पर लाए हैं हिंदी में, हिंदी में। तो दोस्तों आपको ये बता दें कि देखिए यहाँ पर ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है, यानी कि आप टेस्ट सीरीज में जितना लाते हो उसी के करीब में आपके यहाँ पर मुख्य परीक्षा में भी आ, जो स्कोर है आप वो करते हो। तो अगर आप टेस्ट सीरीज में अच्छा स्कोर करते हो तो ये आपकी जो पॉसिबिलिटी है ये बढ़ जाती है कि आप मेंस में भी अच्छा यहाँ पर स्कोर करोगे। तो 129 मार्क्स इनके आए हैं और बाकी लोगों के भी हिंदी में कुछ अच्छे अच्छे मार्क्स आए हैं। आपको थोड़ा सा यहाँ पर बेसिक इन्फॉर्मेशन दे देते हैं कि जो पेपर नंबर 5 होता है ये कुल 200 मार्क्स का होता है और उसमें से 129 मार्क्स काफ़ी यहाँ पर अच्छे मार्क्स होते हैं। तो हिंदी, हिंदी का जो पेपर होता है ये काफ़ी ज़्यादा स्कोरिंग पेपर होता है। अब इसमें क्या आएगा, अब देखिए पुराने और नए सिलेबस में आप अभी हम आपको थोड़ा सा यहाँ पर बता देते हैं। पुराने और नए सिलेबस में सिर्फ इतना सा अंतर है कि जो पुराना सिलेबस है उसमें प्रारूप लेखन 8 था, अभी नए सिलेबस में प्रारूप लेखन हटा दिया गया है, वो पेपर नंबर 6 में जोड़ दिया गया है निबंध लेखन के साथ में, ठीक है। और अभी क्या करा है कि जो अलंकार है पहले नहीं थे और अभी क्या है अलंकार यहाँ पर जोड़ दिए गए हैं। सिर्फ इतना सा यहाँ पर परिवर्तन आया है। और एक परिवर्तन, एक छोटा सा परिवर्तन यह आया है कि पहले 3 मार्क के यहाँ पर 20 प्रश्न आते थे, अभी जो नए सिलेबस के अकॉर्डिंग 3 मार्क के यहाँ पर 25 प्रश्न आएंगे। और दोस्तों जो शब्द सीमा है, शब्द सीमा आपको यहाँ पर 20 शब्द में ही लिखना रहता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर जब नोटिफिकेशन या फिर आप जो, अ, सिलेबस डाउनलोड करोगे तो वहाँ पर आपको मेंशन नहीं किया गया है कि कितने शब्दों में आपको लिखना है। बाकी ये आपको ध्यान रखना है कि 20 शब्दों में आपको यहाँ पर आंसर करना रहता है। अब तो यहाँ पर जो लाइन है वो यहाँ पर फिक्स दे दी गई है तो उसमें ही आपको लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए इन्होंने कुछ कुछ क्वेश्चन के यहाँ पर कुछ बड़े बड़े आंसर भी लिखे हैं। तो अभी जो आपके पास जो स्पेस है वो काफ़ी यहाँ पर कम रहेगा, तो उस अनुसार आपको यहाँ पर जमाना होगा। अब हम यहाँ पर एक एक प्रश्न यहाँ पर देखते हैं कि किस प्रकार से इन्होंने आंसर किया है, ताकि आप भी अपने जो आंसर है उसे अच्छे से यहाँ पर प्रेजेंट कर पाओ। तो देखिए ये शायद संज्ञा से संबंधित ये क्वेश्चन था, तो क्वेश्चन तो हमारे पास नहीं है, बाकी हम यहाँ पर, अ, समझने का प्रयास करते हैं कि इन्होंने क्या लिखा है। अ, किसी संज्ञा शब्द के, देखिए किसी संज्ञा शब्द के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। यानी कि ये बता रहे हैं कि इन्हों यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा गया होगा सर्वनाम के बारे में। तो सर्वनाम क्या होता है इन्होंने ये बताया। उसके बाद में सर्वनाम का उपयोग बोलचाल व लेखन, लेखन को सरल व लघु बनाता है। सिंपल सा आप इस प्रकार से भी यहाँ पर लिख सकते हैं। देखिए इन्होंने जो लिखा है ये, क्योंकि अब क्या है इस प्रकार से आपको क्या है यहाँ पर इतना स्पेस मिलेगा ज़्यादा से ज़्यादा 20 शब्दों के लिए। तो आपको 20 शब्दों में आप सिंपल से एक परिभाषा बता सकते हो, उसका जो उपयोग है जैसे कि इन्होंने यहाँ पर बताया कि बोलचाल में किया जाता है, तो सिंपल सा आप यहाँ पर उपयोग हेडिंग डाल के भी यहाँ पर लिख सकते हैं और कुछ सर्वनाम के उदाहरण आप यहाँ पर दे सकते हो। सर्वनाम के भेद आप लिखोगे तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बड़ा हो जाएगा आपका आंसर। और इन्हें यहाँ पर आप देखिए मार्किंग की गई है 3 अंक। तो इन्होंने क्या करा है, सर्वनाम बताया, सर्वनाम के उदाहरण बताए, भेद बता दिए।
तो इनका काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर ज़्यादा लाइनों में इनका यहाँ पर आंसर आया है। तो पहले क्या है कि पहले क्वेश्चन छपे हुए नहीं रहते थे, अभी का जो आपका मेंस होगा तो उसमें क्या है क्वेश्चन दिया रहेगा और स्पेस रहेगा आपके पास में, तो जितना आपको स्पेस दिया जाएगा उतने में ही आपको लिखना रहेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं कि हिंदी में लिंग के दो भेद लिखिए। अब देखिए यहाँ पर जो मार्किंग की गई है दो मार्क्स की गई है, क्योंकि यहाँ पर जो लिंग है तो उसके यहाँ पर तीन भेद होते हैं। जैसे कि जिन्होंने भी कॉपी चेक की उन्होंने यहाँ पर बताया कि आपने उभय लिंग यहाँ पर नहीं लिखा है, तो इस प्रकार से इन्होंने लिखा है। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए उपसर्ग के बारे में इन्होंने लिखा है, तो काफ़ी यहाँ पर अच्छे हैं, यानी कि तीन नंबर का क्वेश्चन है तो उसमें दो दो अंक भी लाते हैं, तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर इसको रहता है। तो देखिए उपसर्ग के बारे में लिखा है इन्होंने कि ऐसे शब्दांश जो किसी मूल शब्द के आदि में जोड़कर मूल शब्द के अर्थ में परिवर्त परिवर्तन लाते हैं वे उपसर्ग कहलाते हैं। और यहाँ पर उन्होंने सिंपल से यहाँ पर उदाहरण लिख दिया है। तो आपने harshal choudhary सर का एक वीडियो देखा होगा जिसमें उन्होंने बताया था कि जो हिंदी का जो पेपर होता है तो हिंदी में अगर आप कोई भी डेफिनेशन देते हो तो उसका उदाहरण लिखना यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। तो इन्होंने यहाँ पर उदाहरण भी दिया है। तो यहाँ पर जो मार्किंग की गई है वो यहाँ पर दो दो नंबर यहाँ पर दिए गए हैं। अब नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देखिए इसमें क्या इन्होंने लिखा है कि व्याकरण किसी भाषा के उन नियमों को बोलते हैं। तो सिंपल से यहाँ पर पूछा गया होगा कि व्याकरण क्या है, व्याकरण को समझाइए इस प्रकार से। तो व्याकरण किसी भाषा के उन नियमों को बोलते हैं जिनमें भाषा नियंत्रित होती है। भाषा की व्याकरण आमतौर पर लिंग, वचन, पुरुष, कारक, क्रिया आदि के नियम होते हैं। तो ये इसमें यहाँ पर आप देखोगे मार्किंग की गई है कितने, यहाँ पर दो नंबर यहाँ पर दिए गए हैं। ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर इन्होंने अच्छा लिखा है, आप भी यहाँ पर से देख सकते हो किस प्रकार से आपको लिखना है। तो दोस्तों आपका जो प्रेजेंटेशन होता है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर मायने रखा रखाता है और क्वेश्चन में जो पूछा गया है वही आपको यहाँ पर लिखना होता है। आप यहाँ पर सर की कॉपी देखोगे, उन्होंने क्वेश्चन में जैसा पूछा है वैसे यहाँ पर आंसर किए हैं। ठीक है, तो पहले क्या है स्पेस ज़्यादा होता था तो हमारे पास में क्या है विस्तार करने के लिए चीज़ें होती थी, हम और भी कुछ उसमें वहाँ पर लिख सकते थे। तो वहाँ पर पहले क्या है, पहले भी बीस शब्द यहाँ पर दिए जाते थे तो काफ़ी जगह रहने के लिए हम क्या करते थे, जैसे कि ज़्यादा वहाँ पर जगह दी जाती थी तो हम यहाँ पर तीस शब्द या पैंतीस शब्द तक यहाँ पर चले जाते थे। तो अभी आपको यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर जितना स्पेस दिया जाएगा उतने में ही आपको लिखना पड़ेगा। और ये बगल में जो हाशिया रहता है इसमें दोस्तों आप यहाँ पर इसमें नहीं लिख सकते, इसमें नहीं जा सकते। तो ये सब चीज़ों का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अब देखिए यहाँ पर उत्पत्ति की दृष्टि से शब्द के निम्नलिखित कितने यहाँ पर पांच भेद इन्होंने बताए हैं शब्द के। तो देखिए तत्सम शब्द जो संस्कृत के मूल शब्द होते हैं, और उसके बाद में तद्भव शब्द संस्कृत से विकृत शब्द यानी कि संस्कृत के बाद में जो शब्द बने हैं यानी संस्कृत से मिलकर, जैसे कि आप देखोगे ऊँट को बोलते थे पहले उष्ट्र, ठीक है, उष्ट्र बोलते थे, तो ये संस्कृत का शब्द था, अब वो बाद में जाके ऊँट बन गया। उसके बाद में यहाँ पर कुछ देशज शब्द, विदेशी शब्द और संकर शब्द, ये उन्होंने लिखा। और यहाँ पर देखिए पूरा जो क्वेश्चन को कंप्लीट किया गया है तो यहाँ पर तीन नंबर दिए गए हैं।
तो दोस्तों हालांकि वहाँ पे जो मार्किंग की जाती है वो उनके अनुरूप वहाँ पर करते हैं, बाकी पैटर्न सब यही रहता है, इसी टाइप से मार्किंग होती है। सिंपल सा आपको ये ध्यान रखना है, क्वेश्चन में जो पूछा है वो आपका यहाँ पर कंप्लीट होना चाहिए कम शब्दों में। स्वर संधि के निम्नलिखित पांच भेद लिखिए। अब देखिए यहाँ पर पांच भेद पूछे थे, इन्होंने पांच भेद यहाँ पर लिख दिए और मार्किंग की गई है तीन अंक। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। उसके बाद में हम यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट है कि दो वर्णों के मेल को संधि कहते हैं। यहाँ पर सिंपल सा पूछा होगा कि संधि और समास में अंतर क्या है, तो इन्होंने लिखा है कि संधि दो वर्णों के मेल को संधि कहते हैं, अपितु समास में दो शब्द का मेल होता है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर शब्दों का होता है और संधि में क्या होता है, वर्णों का होता है। तो सिंपल सा अगर आपको इस प्रकार से दोस्तों आता है तो आप इस प्रकार से टेबल फॉर्म में यहाँ पर लिखिए और साइड में आप अंतर का जो आधार है वो भी आप बता सकते हो। यहाँ पे आप लिख सकते हो संधि और यहाँ पे लिख सकते हो आप समास, ठीक है। तो देखिए ये टेबल फॉर्म में लिखने का क्या प्रॉफिट होगा, टेबल फॉर्म में लिखने का आपको दोस्तों ये प्रॉफिट होगा कि अब आपको जो स्पेस है वो दिया गया है कम, और आप अंतर आधार यहाँ पर बता दोगे तो आप यहाँ पर है नहीं है नहीं में भी आप यहाँ पर आंसर कर सकते हो। तो ये चीज़ें यहाँ पर होती है, आपके शब्द ऑटोमेटिक यहाँ पर कम हो जाते हैं। बाकी यहाँ पर जो हर्षल चौधरी सर हैं उन्होंने इस प्रकार से लिखा है, आप देख सकते हो। और यहाँ पर जो मार्किंग की गई है आप यहाँ पर ढाई नंबर देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन का इन्होंने क्या आंसर दिया है कि वर्णों के सुनिश्चित व सुनियोजित विन्यास से बने सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। तो इन्होंने यहाँ पर शब्द की यहाँ पर डेफिनेशन लिखी है, उसके बाद में यहाँ पर उन्होंने उसका यहाँ पर उदाहरण लिख दिया है और मार्किंग की गई है दो अंक, ठीक है। तो आपको क्या करना है, हिंदी में एक चीज़ का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, आपको जो एग्जाम्पल होते हैं या फिर उदाहरण होते हैं ये आपको यहाँ पर देना ही पड़ेगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में यहाँ पर पल्लवन के बारे में पूछा था कि पल्लवन क्या होते हैं समझाइए, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया होगा। किसी दिए गए किसी दिए गए विषय वस्तु, वाक्य, कहावत, मुहावरे या वाक्यांश का जब लेखक विस्तारण करता है, ठीक है। देखिए पल्लवन का मतलब यह होता है कि विस्तारण, और संक्षेपण का मतलब होता है कि किसी भी चीज़ों को एक तिहाई शब्दों में यहाँ पर कन्वर्ट करना। तो ये दोस्तों क्या होता है, संक्षेपण यहाँ पर होता है, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो विस्तारण करना वह अपने अपने भाव प्रकट करते हुए एक व्यापक व्याख्या प्रस्तुत करता है, इस प्रक्रिया को भाव पल्लवन या पल्लवन कहा जाता है। ये आपको ध्यान रखना है। इस प्रकार से आप यहाँ पर जितनी उसकी जो डेफिनेशन होती है, आप इन डेफिनेशन को अगर आपको कहीं पे अगर कुछ शॉर्ट डेफिनेशन भी मिले तो वो भी आप लिख सकते हो। तो आप कोशिश ये कीजिएगा कि आप जितने भी शब्द हैं हिंदी में उनकी आप शॉर्ट शॉर्ट डेफिनेशन यहाँ पर तैयार करो और एक एक आपको उदाहरण भी यहाँ पर लिखना है। तो यहाँ पर मार्किंग की गई है दो अंक। अब नेक्स्ट हम यहाँ पर क्वेश्चन देखते हैं। अब हम आपको ये भी बता देते हैं कि यहाँ पर जो क्वेश्चन है बिल्कुल सीरियल वाइज आते हैं। तो आप यहाँ पर पिछले पाँच वर्षों के भी प्रश्न पत्र देखोगे तो आपको सबसे स्टार्टिंग में 25 प्रश्न अभी आप अभी आपको किस प्रकार से क्वेश्चन आएंगे, सबसे स्टार्टिंग में आपके 25 प्रश्न यहाँ पर थ्री मार्क के आएंगे। उसके बाद में आपका जो दो प्रश्न है वो यहाँ पर अलंकार से आएंगे जो कि पाँच पाँच अंक के यहाँ पर रहेंगे। फिर हिंदी इंग्लिश ट्रांसलेशन आएगा, उसके बाद में संधि और समास से क्वेश्चन आएंगे, उसके बाद में पारिभाषिक शब्दावलियाँ, मुहावरे, कहावतें ये आएंगे। फिर अपठित गद्यांश या पैसेज आपका एक आता है बीस अंक का अभी नए सिलेबस के अकॉर्डिंग। फिर भाव पल्लवन और संक्षेपण यहाँ पर आएगा। तो इस प्रकार से आपको क्रम याद रखना है। टोटल आपको यहाँ पर दस प्रश्न दिए जाएंगे और आयोग ने अपना नोटिफिकेशन या सिलेबस में लिखा है, लिख के दिया है कि प्रश्नों की जो संख्या है वो कम या ज़्यादा हो सकती है। ठीक है, तो हमने यहाँ पर ये क्वेश्चन देख लिया। अब हम यहाँ पर आगे बात करते हैं कि देखिए छायावाद के निम्न तीन रचनाकार के नाम लिखिए। तो यहाँ पर छायावाद के इन्होंने जो यहाँ पर नाम लिखे हैं ये पूरे यहाँ पर, ये यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्रॉस कर दिए गए हैं, यानी कि ये छायावादी कवि नहीं है। तो छायावादी कवि फिर कौन से हैं? तो छायावादी जो कवि हैं वो है एक तो जयशंकर प्रसाद, उसके बाद में महादेवी वर्मा और है एक सूर्यकांत सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो यहाँ पर थोड़ा सा लिखने में प्रॉब्लम हो रही, नहीं तो हम यहाँ पर आपको लिख के बताते हैं। तो हमने आपको जो बताया वो आप सुन सकते हो। और जो भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं ये आधुनिक काल से संबंधित है, क्योंकि यहीं से फिर भारतेंदु युग शुरू होता है। ठीक है, तो देखिए हिंदी का जो पेपर है इतना ज़्यादा टफ नहीं होता है। अगर आप अच्छे से एक सही दिशा में आप तैयारी करोगे, पुराने क्वेश्चनों को एनालिसिस करोगे आप, तो आप यहाँ पर अच्छा स्कोर इसमें कर सकते हो। ठीक है, तो 150 तक स्कोर यहाँ पर किया है काफ़ी लोगों ने। और देखिए यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो प्रथम राजभाषा आयोग का गठन अनुच्छेद तीन सौ चौवालीस के अंतर्गत राष्ट्रपति ने 7 जून 1955 को किया था। ठीक है, और उनके अध्यक्ष का इन्होंने नाम लिखा है कि अध्यक्ष श्री बाल गंगाधर खेर थे। तो आपको यहाँ पर जो है, अगर इस प्रकार से क्वेश्चन आता है तो देखिए सर ने इस प्रकार से यहाँ पर लिखा है, तो आपको यहाँ पर कुछ तीन इन्फॉर्मेशन यहाँ पर बताना था और आप आप डायरेक्ट यहाँ पर शॉर्ट शॉर्ट में बता सकते हो। जैसे कि राजभाषा आयोग का गठन या अनुच्छेद, ठीक है, गठन का अनुच्छेद तीन सौ चौवालीस, उसके बाद में यहाँ पर आप डायरेक्ट लिख सकते हो कि गठन कब हुआ, है ना। तो यहाँ पर आप सात जून उन्नीस सौ पचपन लिख सकते हो, कोष्टक में आप राष्ट्रपति यहाँ पर बता सकते हो। और यहाँ पर डायरेक्ट जिसके अध्यक्ष लिखने की आपको आवश्यकता नहीं है, डायरेक्ट आप इस प्रकार से लिख सकते हो, अध्यक्ष श्री बाल गंगाधर खेर। तो आप इस प्रकार से बताओगे तो आपके यहाँ पर शब्द सीमा, आप कम शब्दों में अच्छा से अच्छा आंसर लिख पाओगे। उसके बाद में भी आपको लगता है कि जो शब्द सीमा दी गई है बीस शब्द, वो कंप्लीट यहाँ पर नहीं हो रहे हैं, तो आप क्या कर सकते हो, एक एक्स्ट्रा पॉइंट और लिख सकते हो राजभाषा आयोग के बारे में। अब देखिए यहाँ पर इन्होंने जो कारक है, कारक को इस प्रकार से लिखा है कि किसी वाक्य में संज्ञा अथवा सर्वनाम सर्वनाम का क्रिया से संबंध स्थापित करने वाले शब्दों को कारक कहते हैं। कारक आठ प्रकार के होते हैं। अब आठ प्रकारों के यहाँ पर नाम बताने की आवश्यकता नहीं है। और देखिए इन्होंने उदाहरण दिया है कि राम ने फल खाया, तो इसमें ने है, जैसे कि आपने पढ़ा होगा जितने भी कारक है, कर्ता ने, कर्म को, करण से, इस प्रकार से आपने पढ़े होंगे, तो कौन सा आपको कारक है ये भी आपको पढ़ना है। आप यहाँ पर देखोगे कि जो पहले जो सिलेबस था उसमें लिख के दिया था उन्होंने सामान्य हिंदी, तो ये जो व्याकरण वाली जो चीज़ें हैं इनसे बहुत कम क्वेश्चन आते थे। आप 2014 से लेकर 19 तक के जब क्वेश्चन पेपर एनालिसिस करोगे हिंदी का पेपर नंबर फाइव का, तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा व्याकरण से काफ़ी कम क्वेश्चन आते थे। बाकी आप जब नाम पढ़ोगे, अब उन्होंने नाम कर दिया है क्या, सामान्य हिंदी तथा व्याकरण, तो व्याकरण से यहाँ पर भरपूर आपके क्वेश्चन यहाँ पर अब आने वाले हैं। तो आप यहाँ पर देखोगे तो आठ प्रकार इन्होंने बता दिए हैं। अब देखिए हिंदी में कुछ चीज़ें का आपको और ध्यान रखना रहता है, जैसे कि आप यहाँ पर लास्ट में जो पूर्ण विराम है, अल्प विराम है, इस प्रकार के चिन्हों का आपको बिल्कुल प्रयोग करना है, ये इनका ध्यान रखना है। उसके बाद में देखिए यहाँ पर ये क्या है, सर्वनाम लिखना यहाँ पर भूल गए थे, तो हिंदी में इस प्रकार का एक चिन्ह रहता है, अगर कुछ चीज़ आप बीच में भूल जाते हो तो इस प्रकार से आप चिन्ह बना के उसे ऊपर लिख सकते हो। जैसे कि इन्होंने यहाँ पर लिखा है सर्वनाम, ठीक है, तो ये गलत नहीं माना जाता है, यानी बीच में यदि आप भूल जाते हो तो ऊपर आप बता सकते हो। उसके बाद में कुछ कुछ चीज़ों को आप अंडरलाइन करके यहाँ पर बता सकते हो। नेक्स्ट हम देखते हैं कि अव्ययी भाव समास, तो इस समास में प्रथम शब्द अव्यय व द्वितीय शब्द प्रधान होता है, वो डायरेक्ट इन्होंने उदाहरण लिख दिया। सिंपल से उन्होंने बता दिया कि अव्ययी भाव समास क्या है और उनके उदाहरण लिख दिए और यहाँ पर दो नंबर दिए गए हैं। उसके बाद में हम यहाँ पर देखने का पर्पस ये है कि हमें किन किन बातों का हमें यहाँ पर ध्यान रखना है ताकि हम एक अच्छा स्कोर यहाँ पर कर पाएँ। तो देखिए इनके यहाँ पर हिंदी में एक सौ उनतीस मार्क्स हैं, तो ऐसा नहीं है कि एक सौ उनतीस इनके मार्क्स हैं तो इनसे ज़्यादा किसी के नहीं आए होंगे, तो इनसे ज़्यादा भी काफ़ी लोगों के आए हैं। जैसे कि हमने बताया कि एक सौ पचास तक यहाँ पर काफ़ी लोगों ने स्कोर किया है हिंदी में। तो उनके क्या है, उनके रैंक कम होने का कारण ये भी हो सकता है कि बाकी सब्जेक्ट में उनके यहाँ पर कम आए होंगे। और देखिए इनका जो माध्यम था, ये माध्यम था इनका क्या, इंग्लिश, ठीक है, इंग्लिश माध्यम था इनका। तो क्या है, इनको यहाँ पर हिंदी का थोड़ा सा क्या है, हिंदी में यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सुधार करने में यहाँ पर टाइम लगा होगा। तो अब यहाँ पर बात करते हैं कि उपभाषा के बारे में पूछा है। देखिए जैसे कि इन्होंने वापस से ये वाले चिन्ह का यहाँ पर प्रयोग किया है, तो इन चिन्हों को आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल फिर उसे पूरा ही क्रॉस कर दो अगर एक चीज़ आप वहाँ पर लिखना भूल गए तो, ठीक है। तो हिंदी में ये इन चीज़ों को सही माना जाता है। तो किसी व्यापक क्षेत्र में बोली जाने वाली, अब देखिए जैसे कि यहाँ पर इन्होंने सीमित लिखा, तो सीमित को आप क्या करोगे, जैसे कि मान लो कि आपके हाथ में ये सीमित है, ये आपका गलत हो गया, आपको यहाँ पे लिखना था व्यापक, तो आप इसे इस प्रकार से यहाँ पर गलत नहीं करोगे, आप इसे क्या करोगे, सिंपल सा क्या करना है, आपको एक लाइन खींच देना है, सिंपल सा। इसका मतलब भी होता है कि ये हमारे हाथ गलत लिखा गया। जैसे कि आप यहाँ पर देखोगे कि इन्होंने सिर्फ एक लाइन का यहाँ पर यूज़ किया है, ठीक है दोस्तों। अब हम यहाँ पर चर्चा करते हैं कि इन्होंने लिखा है कि किसी व्यापक क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा जिसमें व्याकरण या साहित्यिक रचना हो तो होने लगती है। तो सिंपल सा है, उपभाषा क्या होती है कि किसी व्यापक क्षेत्र में, यहाँ पर सबसे पहले तो व्यापक क्षेत्र में बोली जाती है, ठीक है, बोली क्या होती है, सीमित क्षेत्र में होती है। बाकी उपभाषा क्या है, व्यापक क्षेत्र में। अब उसमें साहित्य रचना यदि होने लग जाए तो वो उपभाषा का रूप ले लेती है और फिर उपभाषा से फिर भाषा बन जाती है। वो इन्होंने यहाँ पर उदाहरण बता, बता दिए हैं और मार्किंग की गई है दो अंक। अब यहाँ पर बात करते हैं कि देखिए अनुस्वार के बारे में ये क्वेश्चन आया था, अनुस्वार क्या होते हैं, इन्होंने बता दिया कि वे वर्ण हैं जिनके उच्चारण में केवल नासिका का प्रयोग होता है, उन्हें यहाँ पर अनुस्वार कहते हैं। इनके उच्चारण में एक मा-, एक मात्रा का समय यहाँ पर लगता है, ठीक है, एक मात्रा दो मात्रा, इस प्रकार से यहाँ पर हिंदी व्याकरण में कुछ शब्द होते हैं, आपको ध्यान रखना है। जिसमें कम शब्द समय लगता है उसे एक मात्रा शब्द कहते हैं, जिसमें दोहरी आवृत्ति आती है उसे दो मात्रा यहाँ पर समय लगता है, इस प्रकार से यहाँ पर कहा जाता है। आपको ये चीज़ ध्यान रखना। उदाहरण तो हिंदी में आपको उदाहरण तो डेफिनेटली यहाँ पर देना ही है, उदाहरण तो आपको बिल्कुल लिखना ही पड़ेगा। उसके बाद में यहाँ पर नेक्स्ट देख लेते हैं कि मात्राएं के बारे में लिखा है इन्होंने कि जब व्यंजनों का स्वरों से मेल होता है तो व्यंजनों में जो परिवर्तन आता है उसे हम मात्रा के रूप में चिन्हित करते हैं। देखिए यहाँ पर बिल्कुल थोड़ी-थोड़ी क्लिष्ट हिंदी का यहाँ पर प्रयोग करने करा है इन्होंने। आपका जो पेपर का नाम है वो है सामान्य हिंदी, तो यहाँ पर थोड़ी-थोड़ी आप क्लिष्ट हिंदी यहाँ पर लिखोगे तो एक अच्छा इम्पैक्ट यहाँ पर पड़ता है। वो यहाँ पर इन्होंने उदाहरण दे दिए, मार्किंग की गई है दो अंक। अब हम यहाँ पर थोड़ा सा जल्दी देख लेते हैं कि देखिए लोकोक्ति का अर्थ, यहाँ पर लोकोक्ति से क्वेश्चन आया होगा, लोकोक्ति का अर्थ लोक में प्रचलित उक्ति, ठीक है। सिंपल सा आपको यहाँ पर अब लोकोक्ति भी नहीं लिखोगे तो काम चल जाएगा, आप डायरेक्ट लिखोगे अर्थ, लोक में प्रचलित उक्ति, इस प्रकार से भी लिख सकते हो आप, ठीक है। यहाँ सा, सामान्य जन के अनुभव से प्रचलन में आई है लोकोक्तियाँ, और यहाँ पर एक लोकोक्ति का यहाँ पर उदाहरण भी दे सकते थे, यानी कि एक लोकोक्ति को यहाँ पर बताया भी जा सकता था। और देखिए शासकीय पत्र के बारे में भी इन्होंने किस प्रकार से लिखा है कि शासकीय पत्र शासकीय कार्य में पत्राचार हेतु कार्यालयों, मंत्रियों और कार्यालय के विभागों अथवा अधिकारियों के मध्य पत्राचार हेतु उपयोग होते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर आप देख सकते हो, पढ़ सकते हो, इस प्रकार से इन्होंने लिखा है शासकीय पत्र के बारे में। अब देखिए यहाँ पर पूर्वी हिंदी के बारे में पूछा गया होगा क्वेश्चन, तो पूर्वी हिंदी में तीन बोलियाँ हैं, छत्तीसगढ़ी, अवधी और बघेलखंडी। तो यहाँ पर देखिए तीन यहाँ पर मार्किंग की गई है, तीन बोलियों का आपने नाम लिख दिया तो यहाँ पर तीन मार्किंग की गई है। अब यहाँ पर देखोगे कि हिंदी में चार संयुक्त अक्षर वर्ण कौन से हैं। अब यहाँ पर मार्किंग की गई है, यहाँ पर केवल डेढ़ अंक। तो आप यहाँ पर देखोगे कि जो छा वाला है तो यहाँ पे का और जो स षटकोण वाला रहता है ये वाला है ना, इसे यहाँ पर लिखते हैं जब जाके ये छा बनता है। और जो ज्ञा होता है दोस्तों आपका जो ये इस प्रकार का जो आणा रहता है, ठीक है, जिसे ना भी बोलते हैं आप, तो ये यहाँ पर लिखते हैं तो इस प्रकार से यहाँ पर सही होता है। बाकी ये दो सही है, इस प्रकार से यहाँ पर डेढ़ नंबर मार्किंग की गई है। अब देखिए अब यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश ट्रांसलेशन में भी आपको एक चीज़ें यहाँ पर समझना होगा। देखिए पहले क्या होता था, बिल्कुल एक पैराग्राफ आता था, पैराग्राफ हिंदी का इंग्लिश में ट्रांसलेट, इंग्लिश का हिंदी में ट्रांसलेट। तो हिंदी से इंग्लिश का आता था बीस अंक का, इंग्लिश से हिंदी में आता था पंद्रह अंक का। तो अब आपको यहाँ पर क्या है, पैराग्राफ नहीं आएंगे, अब आपको यहाँ पर सेंटेंस आएंगे, यानी पाँच सेंटेंस आपको इस प्रकार से दिए जाएंगे हिंदी में, उनका आपको इंग्लिश में करना रहेगा। इसी प्रकार से पांच सेंटेंस आपके यहाँ पर इंग्लिश में दिए जाएंगे, उसे यहाँ पर हिंदी में करना रहेगा। तो यहाँ पर कुछ दस सब दस सेंटेंस भी दे सकते हैं वो। तो आपने 2019 का जो पेपर देखा होगा और आप जब सिलेबस देखोगे, अभी जो नया सिलेबस है उसमें लिख के दिया है कि वाक्यों का वाक्यों का अनुवाद, ठीक है। पहले इस प्रकार से नहीं दिया था, हिंदी से इंग्लिश अनुवाद और इंग्लिश से हिंदी अनुवाद। तो अब आपको वाक्यों का अनुवाद करना है, यानी कि सेंटेंस का अनुवाद करना है। तो आपको यहाँ पर अब क्या है, जो टेंस होते हैं इंग्लिश के जो टेंस होते हैं वो आपको बिल्कुल अच्छे से यहाँ पर तैयार करना है। तो आप यहाँ पर अच्छे से सोल्व कर दोगे। हमने आपको बता ही दिया हिंदी से इंग्लिश ट्रांसलेट पंद्रह अंक का और इंग्लिश से हिंदी से इंग्लिश ट्रांसलेट आपका आएगा बीस अंक का, और जो इंग्लिश से हिंदी है वो आपका आएगा कितने, पंद्रह अंक का, ठीक है। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो अब देखिए यहाँ पर ये जैसे कि हमने आपको बताया था कि एक जो क्वेश्चन होगा आपका जो गद्यांश वाला है ये आपका बीस अंक का आएगा, यानी कि पैसेज आएगा, पैसेज में कुछ चार से पाँच क्वेश्चन रहेंगे, उनको आपको पैसेज, पैसेज को अच्छे से पढ़ के उसका विश्लेषण करके और कुछ कुछ क्वेश्चन तो उसको उसी में ही आपको मिल जाएंगे, वो आपको यहाँ पर लिखना रहेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर मार्किंग की गई है नौ अंक। तो अब जो क्वेश्चन आएंगे, पहले ये जो पैसेज है ये आता था पंद्रह अंक का, अब जो ये पैसेज है ये आएगा आपका बीस अंक का। तो हम यहाँ पर आपको कुछ कुछ परिवर्तन भी बताते चल रहे हैं कि किस प्रकार से है, ठीक है। और जो पल्लवन और संक्षेपण है, पहले आते थे पंद्रह पंद्रह अंक के, पंद्रह अंक के भाव पल्लवन आता था, पंद्रह अंक का संक्षेपण आता था। अब आपके ये हो गए हैं दस दस अंक के, ठीक है, दस दस अंक के।
तो देखिए ये इसी प्रकार से हैं। देखिए यहाँ पर कि भाषा जो स्वयं से संस्कृति भी है जो संरक्षित करती है, तो इस प्रकार से देखिए यहाँ पर इसका क्या है, भाव पल्लवन यहाँ पर पूछा गया है, तो इन्होंने यहाँ पर भाव पल्लवन किया है। तो आप किस प्रकार से यहाँ पर क्वेश्चन आया था वो आपको यहाँ पर देखना होगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर भाव पल्लवन किया है, फिर उसी का यहाँ पर संक्षेपण भी इन्होंने किया है। तो ये छः अंक का था, ये मतलब कि छः अंक यहाँ पर इन्हें मिले हैं, ठीक है। तो इन्होंने क्या करा है कि भाव पल्लवन किया है, तो ये भाव पल्लवन और संक्षेपण से संबंधित ये क्वेश्चन था। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तो किस प्रकार से यहाँ पर लिखा गया है वो हम यहाँ पर समझने का प्रयास कर रहे हैं। अब देखिए पृष्ठांकन के बारे में क्वेश्चन आया था कि पृष्ठांकन क्या है, पृष्ठांकन को समझाइए। तो दोस्तों जो पृष्ठांकन होता है वो क्या होता है कि जब भी किसी पत्र की प्रतियां, सूचना या आवश्यक कार्रवाई हेतु दूसरे संबंधित अधिकारी या विभाग को प्रेषित की जाती है, जब भी कोई भी पत्र की प्रतियां, तो क्या किया जाता है, तब पत्र के जो अंतिम चीज़ें होती है सबसे लास्ट में, सबसे लास्ट में क्या होता है, एक पृष्ठांकन टाइप का एक अलग से पेज बना दिया जाता है, जिसमें आपके जो पहला जो पत्र होता है उसका संदर्भ दिया जाता है, यानी उसका क्रमांक लिखा जाता है, और आपका जो सुझाव होता है वो लिखा जाता है, प्रतिलिपि या फिर किन किन को भेजना है, और सभी के हस्ताक्षर और पदनाम के साथ प्रेषित कर दी जाती है। तो ये यहाँ पर पृष्ठांकन होता है, तो इन्होंने पृष्ठांकन को बताया है। और अनुस्मारक, ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन है देखिए आप यहाँ पर देखोगे अनुस्मारक को हम स्मृति पत्र या फिर ध्यान आकर्षण पत्र भी यहाँ पर कहते हैं। तो अनुस्मारक में सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, अनुस्मारक में सबसे इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों संदर्भ। आपको यहाँ पर संदर्भ देना होता है, क्योंकि देखिए जैसे कि अभी हम इस प्रकार से उदाहरण लेते हैं कि अभी mppsc आयोग के यहाँ अभी आंदोलन हुआ था, जिसमें अभी mppsc आयोग वालों ने बताया कि क्या कहा उन्होंने, वहाँ के अधिकारियों ने कि सामान्य प्रशासन विभाग को कई बार यहाँ पर पत्र लिखे गए हैं। तो अभी वो क्या लिख रहे हैं, जैसे कि एक पहली बार उन्होंने पत्र लिखा होगा तो वो क्या रहा होगा, वो रहा होगा शासकीय पत्र, ठीक है, तो वो रहा होगा शासकीय पत्र। अब उन्होंने वापस से पत्र लिखा है तो अब वो वापस से शासकीय पत्र नहीं लिखेंगे, अब वापस अब क्या लिखेंगे, वो स्मारक पत्र लिखेंगे, ठीक है, स्मारक पत्र या फिर स्मरण, स्मरण पत्र है ना, या अनुस्मारक, तो ये सब एक ही चीज़ होती है। फिर ध्यानाकर्षण पत्र, तो ये उन्होंने अब लिखा होगा। तो क्या है, और उसमें आपको संदर्भ देना पड़ता है कि हमने उस टाइम को ये पत्र लिखा था तो इसका जवाब अभी तक नहीं आया है, इस प्रकार से यहाँ पर लिखा जाता है। तो ये चीज़ें रहती है। देखिए जैसे कि यहाँ पर इन्होंने लिखा है स्मृति, तो इस प्रकार से यहाँ पर कॉपी चेक की गई। अब इन्होंने क्या है यहाँ पर प्रारूप। अब दोस्तों प्रारूप और नमूना क्या होता है, तो प्रारूप ये होता है कि जो भी कच्चा मसौदा किसी भी पत्र को लिखने से पहले तैयार किया जाता है। जैसे कि आप mppsc का फॉर्म फिलअप करते हो तो वहाँ पर पहले से ही आपको बॉक्स खुले हुए रहते हैं, यानी कि बॉक्स खाली रहते हैं। जैसे कि आपका यहाँ पर नेम लिखा, ठीक है, यहाँ पर नेम लिखना है। अब यहाँ पे एक बॉक्स खाली रहता है। अब ये बॉक्स खाली होता है, ये हम जब फॉर्म भरने जाते हैं तो यहाँ पे अलग-अलग व्यक्तियों के अलग-अलग यहाँ पर नाम लिखे रहते हैं। इसी प्रकार से यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ का यहाँ पर खाली रहता है, फादर नेम खाली रहता है। तो जो फिलअप करते हैं हम, तो ये जो फॉर्मेट है तो ये पहले से ही बना हुआ था, यानी कि जो प्रारूप है।
तो इसी प्रकार से ये होता है प्रारूप। और नमूना क्या होता है कि आपने कुछ लिख के उन्हें बता दिया। तो आप यहाँ पर जब आपके सामने जब ये प्रश्न आएगा तो अभी हम आपको बता देते हैं कि आपका जो प्रतिवेदन है, ये प्रतिवेदन आपका एक अलग से क्वेश्चन आएगा पंद्रह अंक में, और दस अंक में आपका एक पृष्ठांकन या फिर अनुस्मारक या फिर शासकीय अशासकीय पत्र, इनमें से आपका एक क्वेश्चन आएगा। यानी दो क्वेश्चन आपके आने हैं, वो आएगा पेपर नंबर सिक्स में। तो अब आपको क्या करना है, थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखना है कि वो प्रारूप पूछ रहे हैं या नमूना पूछ रहे हैं। अगर वो नमूना पूछते हैं, अगर वो बोलते हैं कि पृष्ठांकन का नमूना बताइए, लिखकर बताइए, तो आपको किसी भी एक नमूना आपको याद होना चाहिए, वो आपको पूरा लिख के बताना है, पूरा ये फिलअप भी करना है। अगर केवल प्रारूप पूछते हैं तो आपको ये ये चीज़ें सब खाली छोड़ सकते हो आप, ठीक है। तो पृष्ठांकन का इन्होंने लिखा है, तो पृष्ठांकन में देखिए जैसे कि यहाँ पे इन्होंने बताया है कि आपने यहाँ पर दिनांक नहीं लिखी है, तो जब दिनांक आप यहाँ पर ऊपर जब लिख देते हैं यहाँ पर, तो आपको नीचे लिखने की यहाँ पर आवश्यकता नहीं होती है। तो इस प्रकार से इनको जो मार्किंग की गई है यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर अनुस्मारक है, अनुस्मारक का इन्होंने लिखा है, यहाँ पे क्रमांक लिखना ये भूल गए हैं, क्रमांक यहाँ पर लिखना पड़ता है, और यहाँ पे बीच में क्या है, यहाँ पर लिखना पड़ता है कि ये अनुस्मारक पत्र है, ये बताना पड़ता है बीच में, ठीक है। तो यहाँ पर पहले क्रमांक लिखा जाता है और जो डेट और दिनांक है वो यहाँ लिखी जाती है, और यहाँ बीच में यहाँ पर अनुस्मारक पत्र लिखा रहता है, उसके बाद में फिर इस प्रकार से ये लिखा जाता है, है ना। यहाँ पे आती है मुख्य विषय वस्तु, और देखिए यहाँ पर मार्किंग की गई है सात अंक। और देखिए जैसे कि अब यहाँ पर आपका जो एक क्वेश्चन जो आता है उसमें जहाँ पे मुहावरे और जो प्रशासनिक शब्दावलियाँ रहती है, जैसे कि आप देखोगे यहाँ पर क्वेश्चन मनी, इसका जमानत राशि, और यहाँ पर देखोगे इम्पीचमेंट, इम्पीचमेंट का होता है महाभियोग, और उसके बाद में आप देखोगे ग्रेचुइटी उपदान, और बेनिफिशियली लाभार्थी, और यहाँ पर कंज्यूमर यानी उपभोक्ता। तो अगर आपने पूरे सही लिखे हैं तो ये तीन तीन अंक के होते हैं, आपने पाँच लिख दिए तो आपके पंद्रह अंक यहाँ पर बिल्कुल आ जाते हैं। मुहावरे भी आप आपके तीन तीन अंक के यहाँ पर आएंगे तो आपको ध्यान रखना है, बिल्कुल अच्छे से यहाँ पर लिखना है, एक भी छोटी सी भी गलती आपका यहाँ पर नंबर काट सकती है। अब यहाँ पर देखते हैं कि मुहावरे, मुहावरे का वाक्य में प्रयोग भी करना है, वाक्य का प्रयोग तो सिंपल रहता है, बस मुहावरे का हमें अर्थ समझ में आ जाए तो वाक्य का प्रयोग तो हम कर ही देते हैं। तो यहाँ पर पो बारह होना ये पूछा गया था, तो इन्होंने यहाँ पर लिखा है कि भाग जाना। तो इसका जो अर्थ होता है दोस्तों वो होता है कि चारों ओर से लाभ प्राप्त करना, यानी कि पोह बारह होना, यानी बोलते हैं ना कि बारह घंटे आपके तो बिल्कुल चांदी चांदी, यानी कि सभी तरफ से आपको लाभ मिल रहा है हर चीज़ से। और भाग जाना का जैसे मुहावरा जैसे हम बोलते हैं नौ दो ग्यारह होना, तो वो होता है भाग जाना, ठीक है। तो इस प्रकार से हैं आपको मुहावरे। देखिए ये वाला इनका राइट है कि ज़मीन पर पैर न पड़ना यानी घमंड होना, उसके बाद में यहाँ पर डूबते को तिनका का सहारा, इस प्रकार से इन्होंने लिखा है। आप देख सकते हो, वीडियो को पोस्ट करके भी आप यहाँ पर देख सकते हो, इस प्रकार से इन्होंने लिखा है। कुछ कुछ चीज़ें होती हैं आप इस प्रकार से यहाँ पर अंडरलाइन करके भी बता सकते हो। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर देखते हैं, देखिए चांद पर थूकना, इसका यहाँ पर लिखा है ना अत्यंत प्रतिष्ठित व्यक्ति की निंदा करना, है ना, ये होता है चांद पे थूकना। तो जैसे कि जो वर्तमान संदर्भ में भी चल रहा है कि गांधी जी की निंदा हो रही है, तो इस प्रकार से है। तो देखिए यहाँ पर नो मार्किंग की गई है, यानी कि इनके जो तीन नंबर है वो एक मुहावरा इन्होंने गलत लिखा, उसमें यहाँ पर काट लिया गया है। और यहाँ पर देखिए लाघव चिन्ह के बारे में इन्होंने लिखा है, लाघव चिन्ह क्या होते हैं, तो लाघव चिन्ह जैसे कि इस प्रकार से आप लिखते हो बी ए, ठीक है, यहाँ पर बीच में जो इस प्रकार से लिखते हो आप, है ना। जैसे आप लिखते हो मध्य प्रदेश, है ना, तो ये होते हैं यहाँ पर लाघव चिन्ह। तो ये इनका ये भी सही है। जगन्नाथ का इन्होंने यहाँ पर व्यंजन संधि बताया है, संधि विच्छेद करके। उसके बाद में देखिए यहाँ पर मयूर का लिखा है इन्होंने मोर, यानी कि इधर आपको दिए गए हैं क्या तत्सम शब्द और उसका उन्होंने तद्भव यहाँ पर करा है। और इधर आपको दिए हैं कौन से तद्भव, तद्भव शब्द और ये आपको तत्सम यहाँ पर लिखना था। तो इस प्रकार से यहाँ पर सर ने लिखा है, ठीक है। चक्रपाणि का लिखा है इन्होंने, बहुव्रीहि समास है, तो इनको यहाँ पर पंद्रह मार्क्स यहाँ पर दिए गए हैं क्योंकि इनके ये सारे क्वेश्चन यहाँ पर राइट है। उसके बाद में यहाँ पर ये जो है नाटक एवं कला, और ये जो क्वेश्चन है आपका देखिए ये है पैसेज से संबंधित क्वेश्चन, ठीक है। और ऊपर वाला जो हमने देखा था वो संक्षेपण से संबंधित था। संक्षेपण में सिंपल से आपको ध्यान रखना है, एक तिहाई शब्द यहाँ पर करना रहता है। यदि आपका एक पेज में दिया है तो आपको यहाँ पर चार से पाँच लाइन में उसे करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये तो जो पैसेज होता है उसे पढ़ के यहाँ पर समझ में आ जाता है। तो यहाँ पर चौदह मार्क्स दिए हैं क्योंकि ये पंद्रह नंबर का आता था पहले, और अब जो है आपका बीस नंबर का यहाँ पर ये आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक ही नंबर इनका काटा है, तो काफ़ी अच्छा इन्होंने यहाँ पर स्कोर किया है। अब देखिए यहाँ पर ये लास्ट में आता है प्रतिवेदन का क्वेश्चन, ठीक है। अब जो प्रतिवेदन है अब कहाँ आएगा, अब जो प्रतिवेदन है ये निबंध वाले पेपर में आएगा। तो यहाँ पर इनको दिनांक लिखना था और ये यहाँ पर विषय लिखना था कि कुस, किस विषय से संबंधित लिख रहे हो। तो यहाँ पर विषय आता, फिर उसके बाद में दिनांक आती और यहाँ बीच में आप एक प्रतिवेदन टाइप से इस प्रकार से हेडिंग बना सकते थे और जो भी होता है। तो सिंपल सा दोस्तों प्रतिवेदन का संक्षिप्त में अर्थ यही होता है कि रिपोर्ट। जैसे कि मान लो कि आपने जैसे कि MPPSC के वहाँ अभी जो छात्रों का है ये विरोध प्रदर्शन हुआ था, अब इस पे यदि आपको यहाँ पर प्रतिवेदन तैयार करने को कहा जाए तो आप यहाँ पर क्या लिखोगे। तो विषय क्या था, छात्रों का, छात्रों का आयोग के जो इस प्रकार से जो रवैया है या फिर रिजल्ट ना आने के कारण छात्रों का विरोध प्रदर्शन, इस प्रकार से आप लिख सकते हो विषय, दिनांक लिख सकते हो, फिर प्रतिवेदन, फिर वहाँ पे पूरा घटनाक्रम क्या हुआ तो वही सब आपको लिखना रहता है। तो पूरी घटनाक्रम आपने लिख दिया, यही होता है प्रतिवेदन। और लास्ट में आप प्रतिवेदक कौन है, किसने लिखा है, और देखिए आपको जो नाम है इस प्रकार से लिखना है, आ बस आपका आपका खुद का नाम यहाँ पर यूज़ नहीं करना है, ठीक है। तो इस प्रकार से है। और जो प्रतिवेदन है यहाँ पर कुछ इन्होंने थोड़ा सा यहाँ पर सही नहीं लिखा है, दस नंबर का आता है, इसमें इन्हें यहाँ पर दो नंबर यहाँ पर मार्क किए गए हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर लिखना होता है। तो हमने यहाँ पर पूरी कॉपी देख ली है, पूरी कॉपी में आपको समझ में आया होगा किस प्रकार से यहाँ पर लिखना होता है, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, और आपको इसमें आ, समझ में आया होगा कि आपको किस प्रकार से यहाँ पर लिखना रहता है, कौन-कौन सी चीज़ों का यहाँ पर ध्यान रखना होता है। कुछ चीज़ें हम नहीं बता पाए हो तो आप यहाँ पर कमेंट में पूछ सकते हो, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।